प्यारे बच्चों, आदाब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो चलिए बेटा, हम अपना टॉपिक आगे बढ़ाते हैं। हमने कल यहाँ तक जो रीडिंग की थी, पहले हम इसमें से डिफ़िकल्ट वर्ड्स देख लेते हैं। इसमें आपका आ जाएगा ऋषिज आश्रम, उसके बाद अनाउंस, फिर ये आपको पूरा लिखना है क्योंकि आपको फिर आंसर में भी लिखना है। वेलकम टू द आश्रम, ये पूरा welcome to the ashram sir, please go inside and rest, इतना इतना आप कर लेना। उसके बाद फिर यहाँ पे ये वर्ड है कंफर्टेबल, अमेज्ड, अलाउड, ठीक है। अब हम थोड़ा आगे पढ़ते हैं। अब यहाँ पे हमने देखा कि जो बादशाह था वो कहाँ पहुँचा, वो ऋषि के आश्रम में पहुँचा और वहाँ पे जो बर्ड था उसने क्या कहा, आपका यहाँ पे खैर मकदम है, आप अंदर जाओ, रेस्ट करो और पानी पियो। अब ये जो बादशाह था, ये जो राजा था, इसको बहुत हैरानी हुई कि एक ही जैसे बर्ड्स मैंने देखे, लेकिन एक जगह पे ये कुछ और बोल रहा था, यहाँ पे कुछ और बोल रहा है, ये क्या वजह है। और ये अपने आप से सोचने लगा कि क्या ये वही बर्ड है कि कोई और है। You are right sir, answer the bird. हाँ, अब इस बर्ड ने जवाब दिया है, इस परिंदे ने जवाब दिया, जो आप सोच रहे हो वो आप ठीक सोच रहे हो। He is my brother but he has made friends with robbers. ने कहा हाँ, आपने जो परिंदा वहाँ पे देखा वो मेरे जैसा ही था क्योंकि वो मेरा भाई है। अब वो ऐसा क्यों बोल रहा था, क्योंकि वो वहाँ पे किन की सोबत में रहा है, रॉबर्स की, लुटेरों की, चोरों की सोबत में रहा है। He now talks as they do, इसलिए वो वही कहता है जो वो सुनता है, जो वो वहाँ पे उनसे सीखता है। He doesn't talk to me any more, इसलिए वो मेरे साथ भी बात नहीं करता है क्योंकि उसको मेरी बात बातें अच्छी नहीं लगती हैं। Just then the rishi enter the ashram, और जैसे ही ये दोनों बातें कर रहे थे उसी टाइम ऋषि अंदर आए। Welcome sir, he said to the king. ऋषि ने भी बादशाह से कहा आपका खैर मकदम है, स्वागत है, आइए। प्लीज़ कम इनसाइड, अंदर आइए। And make yourself at home, और आराम से बैठिए। You look tired, आप थके हुए लग रहे हो। रेस्ट फॉर ए वाइल, कुछ देर के लिए आराम करो। Then you can share my food, उसके बाद हम कुछ खाना खाते हैं। The king told the rishi the story of two birds and how each had behaved so differently though they looked so alike. अब इस बादशाह ने इस ऋषि से अपनी सारी कहानी कही कि मैंने दो बर्ड्स देखे, दो परिंदे देखे जो कि बिल्कुल एक जैसे थे, हाँ लेकिन उनका बिहेवियर जो था वो डिफरेंट था। एक ने कुछ और बात कही, दूसरे ने कुछ और बात कही, एक ने अच्छी आदतें सीखी, एक ने बुरी आदतें सीखी है। The forest is full of surprises he said कहते मुझे इस इस जंगल में तो मुझे बहुत ज़्यादा हैरानी हो रही है कि यहाँ पे कुछ अजीब जैसी बातें हुई हैं। क्या ये पूरा जंगल ही ऐसा है? The holy man smiled and said जो ये होली मैन था, ये जो ये पाक रूह वाला इंसान था, इसने हँसी आ, मतलब इसको हँसी आई और इसने कहा मतलब हँसते हँसते कहा क्योंकि ये सब कुछ जानते थे। क्या बोला? After all one is known by the company one keeps देखिए ये इस लाइन को आपने याद रखना है। हाँ? मेन बात तो यही है कौन कह रहा है? ये ऋषि कह रहा है। मेन बात यही है one is known by the company one keeps जैसी सोबत होगी जैसा संग होगा इंसान पर वैसा ही असर आता है इंसान वैसा ही जाना जाता है। That bird has always heard the talk of robbers जिस परिंदे की बात आपने पहले की वो हमेशा किन की सोबत में रहा है? रॉबर्स की सोबत में रहा है और उनकी ही बातें सुनता आ रहा है। इसलिए उसने वही सीखा। ही इमिटेट्स देम वो उनकी नकल उतारता है and talks about robbing people और वैसी बातें करता है जैसे कि लुटेरे लोग करते हैं। This one has repeated what he has always heard और जो ये दूसरा वाला बर्ड है जो यहाँ पे है, इसने वही सुना, जो सुना यहाँ पे वही बोल रहा है। इसलिए he welcomes people to the ashram इसलिए ये वही करता है जो मैं करता हूँ। मैं सबको कहता हूँ कि आपको इस आश्रम में स्वागत है, इसलिए ये भी वही कहता है। Now come inside and rest इसलिए अंदर आइए और थोड़ा आराम कीजिए। I will tell you more about this place and these birds मैं आपको इस जगह के बारे में और इन परिंदों के बारे में और भी कुछ बोलूँगा। ठीक है? समझ आ गई? यानी मेन मकसद इस स्टोरी का जो है पढ़ने का यही है कि आपने ये सीखना है कि किस तरह एक सोबत का, एक संग का असर इंसान पे होता है। इसलिए हमेशा इंसान को अच्छे संग में, अच्छे सोबत में रहना चाहिए, जिससे इंसान पर अच्छी आदतों का असर पड़े, अच्छी इंसान अच्छी आदतें सीखे और वो एक अच्छा इंसान बन सके, अच्छे काम कर सके। अब इसका दूसरा क्वेश्चन है Where did each of them find a house home अब जब ये हमने देखा कि पहले क्वेश्चन में ये दोनों परिंदे जो हैं, बच्चे जो हैं, एक दूसरे से अलग होकर अलग अलग जगहों पर गिर गए। अब दोनों कहाँ कहाँ पे गिरे, ये कहना है। One baby bird came down near a cave पहला वाला जो था वो किसके, कहाँ पे गिरा? एक गुफा के पास, जहाँ पे where a gang of robbers lived जहाँ पे एक लुटेरों की पूरी गैंग जो है, जमात जो है वो रहती थी। The other landed outside Rishi's ashram और दूसरा जो है वो कहाँ पे गिरा? एक ऋषि के आश्रम के बाहर।
तीसरा question what did the first bird say to the stranger पहले बर्ड ने, पहले परिंदे ने इस स्ट्रेंजर यानी जो ये अनजान इंसान था, ये बादशाह था, इससे क्या कहा? उसने वहाँ पे यही लाइनें कही जो मैंने आपको कहा था अंडरलाइन करने के लिए, है ना? The first bird said to the stranger क्या quick hurry up there is someone under the tree come and take his jewels and horse hurry or else he will slip away यही इसने कहा और ये आपने पहले भी इसको अंडरलाइन किया हुआ है, इसको आपने याद करना है, रखना है, ठीक है? यानी उसने पहले बर्ड ने यही कहा, जल्दी जल्दी आओ, यहाँ पे कोई इंसान है पेड़ के नीचे, उसके पास जो भी है वो सब लूट के ले जाओ, नहीं तो वो यहाँ से भाग जाएगा। ये दो क्वेश्चंस हैं और ये हमारे आज के चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो गया है। कल हम इसके आगे करेंगे।